अब बात कर लेते हैं मार्च के महीने की। मार्च का महीना जो है आपका अगेन वेरी ब्यूटीफुल एनर्जी, क्योंकि यहाँ पर पेज ऑफ कॉइन्स के साथ जस्टिस की एनर्जी है ना। Page of coins and justice, page of coins जो है वो गॉडेस ऑफ पॉजिटिविटी है। गॉडेस ऑफ पॉजिटिविटी जो है वो आपको चॉइसेस की एनर्जी देती है कि आपको किस तरह से अपने आप को पॉजिटिव रखना है, किस तरह से नेगेटिविटी को दूर रखना है, किस तरह से आपने चॉइसेस करनी है, क्योंकि यहाँ पर एक रेनडियर जो है उसके बहुत पास है, दूसरे को उसने एक हाथ के डिस्टेंस पे रखा हुआ है। तो किस तरह से आप अपने आसपास की सिचुएशंस, चीज़ें, एनर्जीज जो है उनको चूज करेंगे, अपने कितने पास आने देना है, कितने पास नहीं आने देना है। उसके अलावा यहाँ पर जस्टिस की एनर्जी है। जस्टिस की एनर्जी जो है लिटरली जस्टिस भी होता है और बैलेंस भी होता है। तो सबसे पहले तो मैं बोलूँगी अगर किसी तरह का लीगल कोई मैटर आपका चल रहा है तो there is a possibility, very strong possibility जहां पर वहां पर आपको एक फर्स्ट इनिशियल फेवर या फर्स्ट इनिशियल पॉजिटिव रिस्पॉन्स जो है वो मिलना शुरू हो जाए, तो वो एनर्जी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। दूसरा, यहाँ पर देयर इज अ पॉसिबिलिटी जहाँ पर आपको um, अगर आप अपने आप को बैलेंस में रखते हो और चॉइसेस सही से करते हो तो आपको डेफिनेटली एक पॉजिटिव रिजल्ट जो है वहाँ से दिखना शुरू हो जाएगा। uh, सबसे पहले हेल्थ की बात करें तो हेल्थ के पर्सपेक्टिव से मुझे काफ़ी अच्छा महीना लग रहा है आपके लिए। थोड़ी सी चीज़ें जिनका आपको ध्यान रखना है इस डाइट में बैलेंस, एक्सरसाइज और रूटीन में बैलेंस, और अपने एक तरह से एचबी का ध्यान रखना है, ब्लड रिलेटेड या इम्यूनिटी रिलेटेड थोड़ा बहुत कोई इशू हो सकता है तो अगर आप उसका थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो इट विल बी गुड। बाकी um, इसके अलावा फुटवेयर, अपने ये यहाँ पर मैं फिर से बोल रही हूँ, अपने फुटवेयर का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, स्पेशली मार्च के महीने में। Don't wear anything that is uncomfortable to you, क्योंकि वहाँ से टोज में प्रॉब्लम या किस तरह की कोई फुट में प्रॉब्लम, पेन या जो एंकल में इशू या पेन हो जाता है या बेस ऑफ द फुट में प्रॉब्लम हो जाती है, वो चीज़ें मुझे थोड़े से दिखाई दे रही हैं। तो इसीलिए आपने बैलेंस रखना है और फुटवेयर जो है वो काफ़ी अच्छे से अपना इस्तेमाल करना है, ठीक है। उसके अलावा हेल्थ में मुझे ऐसा कोई मेजर इशू नहीं नजर आ रहा है। The more positive you are, the more balanced you are, the better your health is going to be. आपके रिलेशनशिप्स में आपको थोड़ी सी चॉइसेस करनी पड़ेंगी। ये महीना बहुत ट्रिकी नहीं है, ये महीना बहुत क्लियर है। आपको चॉइसेस करनी है, किसको कितना पास आने देना है, किसको कितनी इन्फॉर्मेशन देनी है, किसको किसके साथ कितनी बात शेयर करनी है, uh, किसको कितना uh, बताना है, किससे कितना छुपाना है। These are the things that you will have to decide at this point in time, and there will be obviously choices that you will have that will that you will have to do, जहां पर आपको um, एक तरह से अपने आप को प्रायोरिटाइज um, करना पड़ेगा। कुछ लोगों को ज़्यादा प्रायोरिटी देनी होगी, कुछ लोगों को कम प्रायोरिटी देनी होगी, एंड पीपल और, और थिंग्स जो आपके लिए बहुत ज़्यादा uh, आपको पता है कि आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, उनको कैसे आपने एक हाथ के डिस्टेंस पे रखना है वो आपको ध्यान देना पड़ेगा।
But otherwise this month is going to bring in balance. अगर रिलेशनशिप्स में किसी तरह का कोई लीगल मैटर चल रहा है तो वो भी क्लोज हो सकता है और या बेटरमेंट की तरफ जा सकता है। अम, अगर मैं करियर की बात करूं तो करियर को लेकर भी कुछ डिसीजंस आप करने वाले हो। दो अपॉर्चुनिटीज आ सकती हैं, उनके बीच में चॉइस करना हो सकता है, टीम्स के बीच में चॉइस करना हो सकता है, प्रोजेक्ट्स के बीच में चॉइस करना हो सकता है, पार्टनर्स के बीच में चॉइस करना हो सकता है, बिजनेस में कहाँ इन्वेस्ट करना है कहाँ नहीं करना है उसके बीच में चॉइस हो सकती है। कोई लीगल मैटर अगर वर्क प्लेस के साथ या जॉब के साथ चल रहा था तो वहां पर एक चॉइस की एनर्जी के साथ आगे बढ़ना वो हो सकता है। बट ओवरऑल एनर्जी इस तरह की है जहां पर अगर आप अपने आप को बैलेंस में रखेंगे तो किस तरह की अचीवमेंट होगी, किसी तरह का ग्रोथ होगा, किसी तरह का रिवॉर्ड या रिकग्निशन होगा। और अगर चॉइस समझदारी से करेंगे तो वो एनर्जी भी आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। हर किसी पे भरोसा नहीं करना है, हर किसी से हर एक बात शेयर नहीं करनी है, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। मनी के पॉइंट ऑफ व्यू से महीना अच्छा है। पेज ऑफ कॉइन्स है, page of coins initial money gain बताता है। जितना ज़्यादा पॉजिटिव रहेंगे उतना ज़्यादा पॉजिटिवली चीज़ें होंगी। मनी को लेकर अगर कोई लीगल मैटर चल रहा था तो वहाँ पर भी आपके फेवर में फैसला हो सकता है, या कोई ऐसा पर्सन जो आपको उम्मीद भी नहीं थी आपके फेवर में एविडेंस दे देगा या विटनेस बन जाएगा, वो आपके फेवर में विटनेस बन जाएगा और चीज़ें जो हैं वो क्लियर क्लैरिटी की तरफ जाएंगी। तो ओवरऑल जस्टिस की एनर्जी है, दैट मीन्स दैट आपको कुछ ना कुछ पॉजिटिवली पॉजिटिव आउटकम मिलने वाला है। और दूसरा यहाँ पर एक और एनर्जी बहुत ब्यूटीफुल है which is page which is 11 and justice which is 11, 11 11 की एनर्जी है। Angels and guides are going to be around you और उनसे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट जो है वो मिलने वाला है उन एनर्जीज के कारण, ठीक है। तो ये आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि इस टाइम में पॉजिटिव रहना है, कनेक्टेड रहना है, डिवाइन के साथ कनेक्टेड रहना है, अपनी इनर वॉइस के साथ कनेक्टेड रहना है और अम, अपने आप को बैलेंस रखना है। Number of the month undoubtedly number one और नंबर इलेवन है। Colour of the month red, white, green, कोई भी कलर आपके लिए अच्छा रहेगा। ग्राउंडिंग जरूर करनी है, ऑल चक्रा मेडिटेशन कर सकते हैं तो कीजिए, नहीं कर सकते हैं तो एटलीस्ट हार्ट चक्रा और रूट चक्रा मेडिटेशन आपने जरूर करनी है। अब देख लेते हैं ओवरऑल आपकी गाइडेंस जो है वो क्या है इस समय के लिए जैन फेब मार्च। और यहाँ पर क्लियर क्लेवॉइंस का कार्ड आया है और वो बोलता है कि मैं हेल्प कर रहा हूँ आपके स्पिरिचुअल साइड को अवेकन करने के लिए ताकि आप हेवनली लव को क्लियरली देख पाएं। तो ब्यूटीफुल एनर्जी है, divine is by your side और आपकी अवेकनिंग जो है कंप्लीट अवेकनिंग हो रही है ताकि आप हेवन को, हेवनली एनर्जीज को और हेवनली लव को पहचान पाएं। अगर आप अपने आप को पॉजिटिव रखते हैं, मेडिटेशंस करते हैं, बैलेंस रखते हैं, तीनों महीने आपके लिए बहुत अच्छी एनर्जी लेकर आने वाले हैं। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छे कार्ड्स हैं आपके। सो um, उम्मीद करती हूँ महीना आपके लिए अच्छा हो। अपनी रीडिंग करानी हो तो व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर लीजिए और अगर um, um, आपने um, आपको वीडियो अच्छी लग रही है या रेजोनेट कर रही है तो औरों के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you so much, take care, bye bye.